Welcome to S R EDUPLUS group. आज का हमारा टॉपिक है BSc 2nd YEAR का ZOOLOGY का, जो कि इंस्ट्रूमेंट बेस्ड टॉपिक हम लोग कर रहे थे। उसमें नेक्स्ट टॉपिक है हमारा CENTRIFUGE. तो CENTRIFUGE नॉर्मली ये होता है कि जो सॉलिड और लिक्विड फेज़ का सस्पेंशन होता है उसमें से सॉलिड पार्टिकल क्या जो फेज़ होता है वो कैसे सेपरेट करते हैं with the help of CENTRIFUGE. अब इस टेक्निक में क्या होता है कि सैंपल को जो है CENTRIFUGE ट्यूब, ट्यूब में डाल के उसको सेंट्रीफ्यूगल रोटेटर में सेट कर देते हैं। अब जब स्पिन करता है तो इसमें क्या होता है कि जो सॉलिड पार्टिकल होता है, सॉलिड फेज़ के पार्टिकल सारे सेटल डाउन हो जाते हैं और लिक्विड फेज जो है अपर लेयर पे आ जाता है। तो इस तरह से वो सेपरेशन हो जाता है। तो इसी को हम सेंट्रीफ्यूगेशन कहते हैं। इसका कुछ अगर आप डायग्राम देखें तो हम क्या करते हैं, सपोज कीजिए एक इसका बेस है और इसमें से जो है एक हॉरिजॉन्टल लगी होती है लाइन, इसमें ट्यूब्स, टेस्ट ट्यूब हम इसमें सेटल कर देते हैं, जो कि क्या करते हैं कई साइज़ के डाल होते हैं ये, हम इसमें जो है दो चार से कई टेस्ट ट्यूब तक सेटल कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि CENTRIFUGE की मशीन पे। तो इसको ऐसे सेटल कर देते हैं। इसके बाद इसमें जब सस्पेंशन हम डाल रखे हैं, ये सारा इसके अंदर सस्पेंशन है। अब इसमें क्या होता है कि हम जब इसको ऑन करते हैं तो ये जो है स्पिन करता है, रोटेशन करता है। तो आप देख रहे हैं ये कुछ एंगल बना रहा है। तो इसमें भी जो है पर्टिकुलर टेस्ट ट्यूब भी अपना रोटेशन अंदर करता है, इससे जो अपना देखेंगे हम लोग सस्पेंशन, और जो बाहर से है ये भी पूरा रोटेशन करता है। तो इस तरह से क्या होता है, जब ये सेडिमेंटेशन प्रोसेस जब चलती है तो जो सॉलिड पार्टिकल होगा वो ग्रेविटेशनल पुल की वजह से नीचे सेटल डाउन हो जाएगा, वेयर जो सॉलिड फेज बैठने के बाद लिक्विड फेज जो बचेगा वो अपर लेयर पे फ्लोट करता है। तो इस तरह ये वर्क करता है। अब हम अगर बात करें इसके प्रिंसिपल की, तो नॉर्मल हम जानते हैं कि जो कोई मॉलिक्यूल होता है, कोई भी बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल होगा तो उसमें जो है एक डेफिनेट मास होगा, शेप और उसकी डेंसिटी होगी। तो पार्टिकल्स क्या करते हैं, हम नॉर्मल जो सॉल्यूट के पार्टिकल्स होते हैं जो कि 200 म्यू माइक्रोन तक लार्जर होंगे, वो जो हैं सस्पेंशन की कैटेगरी में उसको हम लोग रखते हैं। तो सस्पेंशन जब सेडिमेंटेशन के अंडर जब करते हैं तो जब ग्रेविटेशनल पुल या सॉरी ग्रेविटी की वजह से सेडिमेंटेशन प्रोसेस होती है, इसी को सेडिमेंटेशन कहते हैं। लेकिन अगर हम इसका प्रोटोकॉल देखें तो इसमें जो, जो वर्क करता है फार्मूला वो ग्रेविटेशनल फोर्स है। तो ग्रेविटेशनल फोर्स का formula F equal to M A होता है, जहाँ एम मास हो गया पार्टिकल का और एफ हो गया, क्योंकि ये सर्कुलर मोशन में जो है रन करता है तो इस वजह से हम एंगुलर एक्सेलरेशन कहेंगे।
और उसके बाद इसी को फिर हम अगर आगे देखें तो F equal to M A होता है। और एम अगर हम एक्सेलरेशन को क्योंकि सर्कुलर मोशन में करता है तो हम ए इक्वल टू हम उसको कहते हैं ओमेगा स्क्वायर आर, जो कि ओमेगा हो जाएगी एंगुलर वेलोसिटी और R radius of the that means test tube, वो distance of the particle from the axis of rotator that is test tube की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर। और एम तो हमारा जो है वॉल्यूम इंटू डेंसिटी होता ही है, तो इस तरह ये फार्मूला हम लोग रखते हैं। अब आगे अगर हम देखें तो इसमें जो है, अब इसमें चाहे तो हम जो है फोर्स, जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है इसको हम इंक्रीज़ कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, क्योंकि F equal to M omega square R होता है, तो हम ओमेगा स्क्वायर और आर को इंक्रीज़ करके फोर्स भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। अगर CENTRIFUGE का नॉर्मल लिमिट वैल्यू देखें तो ये फोर थाउजेंड से सिक्स थाउजेंड तक होती है, स्पीड पर जो है डिपेंड करता है। अब CENTRIFUGE का जो नॉर्मल हम लोग यूज़ कहाँ करते हैं, तो ये आप देखेंगे CENTRIFUGE का नॉर्मली हम जहाँ भी जो भी लिविंग सेल्स होती है उसको
उसके सस्पेंशन से हम लोग सेपरेट कर सकते हैं। अब इसमें हम लोग आइसोलेशन किसका किसका कर सकते हैं, आप समझ सकते हैं कि जैसे कुछ सेल ऑर्गेनेल्स है उसका कर सकते हैं, या फिर जैसे कि सेल सिंगल होती हैं जैसे थ्रोसाइट्स वगैरह है, और कुछ बायोपॉलीमर्स हैं जैसे कि प्रोटीन है, न्यूक्लिक एसिड है, लिपिड, कार्बोहाइड्रेट्स, इन सबको भी हम सेपरेट कर सकते हैं। और हम देखेंगे कि जैसे सेल की जो डीएनए होती है, डीएनए भी इसकी हेल्प से कर सकते हैं। जैसे कि सेल को क्रश करने के बाद उसको हमने CENTRIFUGE की हेल्प से डीएनए को सेपरेट कर लिया और उसके बाद हम उसकी रीडिंग कर लेते हैं। तो ये है आज का हमारा टॉपिक, मिलते हैं अब नेक्स्ट टॉपिक में।